शिक्षा मंत्री सुरेश भारदवाश ने शिम्ला शहर वा इसके आसपास के क्षेत्रों में बजारों को खोलने और इस तोरान समाजिक दूरी बनाये रखने वा सेनेटाइज सुविधाओं की सुनिश्चित्ता के लिए लूर बजार राम बजार वा शिम्ला नगर के साथ ल सुरेश भारदवाश ने सुम्ला बचत भवन में शिम्ला शहर के व्यापारियों और प्रशासनिक अधिकारियों के साथ एक बैठक आयोजित की इस बैठक के बारे में जानकारी देते हुए सुरेश भारदवाज ने कहा कि बैठक में शिमला शहर में बाजार को कितने समय तक खुला रखना है इस विशे पर शहर के व्यापारियों के साथ चर्चा की गई सुरेश भारदवाज ने कहा कि 31 मई को लॉकडाउन 4 खतम हो गया है और सुमवार से अनलोक वन की शुरुवात हो गई है उन्होंने कहा कि धीरे धीरे सारी व्यापारिक गतिविध्यों को शुरू किया जाएगा और सुमवार से परिवेहन सेवा भी शुरू हो गई है सुरेश भारदवाज ने कहा कि बैठक में सुभा 10 बजे से शाम 7 बजे तक बाजार को खुला रखने का सुझाव दुकानदारों द्वारा दिया गया था और रविवार के दिन जरूरी सिवाओं को छोड़ कर बाजार को बंद रखने की बात कही गई थी सुरेश भारदवाज ने इस दौरान दुकानदारों से कोरोना वाइरस से संबंधित सभी निर्देशों का पालन करने का भी आवाहन किया ताकि इस वाइरस के संकर्मन को फैलने से रोका जा सके 31 माई को लॉक्डाउन जो था वो समाप्त हो गया है लॉक्डाउन फोर खतम आज से अन्लॉक फेस वन शुरू हुआ है हमने जो है एकोनोमिक एक्टिविटी हिमाचा प्रदेश में शुरू की उसमें दुकाने खुली थी लेकिन शिमला में कुछ ऐसे बजार थे जिनको हमने बन साइट खोला था बन साइट जो है वो अटरनेटेट डेस पर किया था लेकिन सारी एक्टिविटीज खुलनी है धिरे धिरे होटल रेस्ट्रेन इत्यादी सब कुछ खुलेंगे पब्लिक नास्पोर्ट आज से चुरू हो गया है तो यह एक बहुत बड़ी जो है डिमांड थी शेहर के लोगों की प्राटिकुलरली लोर बजार क्यादी की कि यहां पर भी जो है वो दौनों साइट जो है वो बजार जो है वो खुलेंगे अब जो सुझाब आये हैं यहा रेक्सेशन है वो भी बढ़ गई है और इसी दृष्टी से टाइमिंग भी जो है वो बढ़ाने के सुझाब दिये हैं क्योंकि अब 6 बजे से लेकर के शाम को 8 बजे तक जो है वो रेक्सेशन रहेगी उसके बीच में जो नॉर्मल एक्ट्स हैं शॉप्स और कमर्शल सुझाब आये हैं तो उनके सुझाब हैं कि 10 बजे से 7 बजे तक जो है वो बजार खोले जाएं फिर संडे कंप्लीट जो है वो क्लोज रहे केवल असेंशल कमिट्री जो है सुभा 10 या 11 बजे तक जो है वो उसकी दुकाने खुली रहेंगे अने था पूरा वो भी उस समय के बाद जो है कंप्लीट बंद रहें और उसमें सैनिटाइजेशन नित्यादिय का जो काम है वो सैनिटाइज करें उसके लिए मिस्वर कॉर्पोरिशन को जो है वो ऐसा बो दिया जाएगा कि भी कंप्लीट जो है वो संडे को बंद रहेगा इसी प्रकार से दौनों साइट के बादार जो है वो खुलें ये सुझाब भी आया है फिर उसमें ये सुझाब आया है कि इसमें खुलें दोनों साइट के बादार लेकिन सोशल डिस्टेंस मेंटेन करेंगे सभी जो establishment वाले लोग है जो मतलब दुकांदार हैं अपनी दुकान में जितनी जो है वो जगहा है उसी साब से उतने ही गाप जो है उसमें दोगस की धूरी में ना करके जो है जाएंगे उसकी जिमाबारी उसे शॉपकेफर की होगी. इसी तरह से जो है, वो one way होगा, वो DC साब district administration तहे करेगा कि कौन्सी साइट से लोग जो है, वो बजार mentor करेंगे और किस साइट से exit करेंगे, उसके notifications ये कर दिये जाएंगे, तो धेरे धेरे जो है, वो सारी activities जो है, वो प्रारम्ब हो, इसमें बाकिस्थान जो है, खुले रहे और एक-दो स्थान किसी कान से बंद रहे हैं, ये एक उचित जो है, नहीं लग रहा था, इसलिए सबसे इसका जो है, सुझाव लिये जाएंगे, ऐसा तहे किया गया, इसलिए जो है, वो आज जो इस खेतर के जो हमारे वेपारी हैं, उन सब को बुलाया था, और कुछ और अभी सिंजोली है, छोट से बलायक सुनती है, वहाँ पर भी जो है, वो एक साइट, एक दिन, दूसरी साइट, दूसरी दिन खुलती थी, तो सब स्थान जो है, दोनों साइट से खुलें, ऐसा सब का सुझाव था, डीसी साब ने सुझाव सुन लिये हैं, ये एकॉर्डिं व्यापार मंडल शिमला के अध्यक्ष इंदरजीत सिंग ने कहा कि दुकानों के बंद रहने से दुकानदारों का कारोबार भी प्रभावित हुआ है, उन्होंने कहा कि अब शिमला में सुभा 10 बजे से शाम 7 बजे तक सभी दुकानों को खुला रखने की इजाज़त मिल ग का मिलना चाहिए, तो आज उपईफ मौदे का मैं बहुत-बहुत धन्यावाद करता हूँ, साथ ही अमारे स्थानी विधायपियां उपस दे थे, तो आज जो विपारियों को है, छे के छे दिन दुकाने खुलने का अफसर प्राप्त हुआ है, वो सुभा 10 बजे से लिके श का भी संतुष्का, ब्यूर रिपोर्ट, सिटी चैनल शिम्ला